तो semester 5 आपके लिए टफ होने वाला है। तो जिन बच्चों को एनरोल करना है, कोर्सेज लॉन्च हो चुके हैं, वो एनरोल भी कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो आज की वीडियो है हमारे syllabus को लेकर। जैसे थंबनेल आपने देखा कि syllabus नेक्स्ट सेमेस्टर का रिवील हो चुका है। आपके नेक्स्ट सेमेस्टर में क्या-क्या syllabus होने वाले हैं वो सारी जानकारी आज मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। कौन से सेमेस्टर की बात कर रहा हूं सर? आपका bcom सर सेमेस्टर आपका 5 के बारे में मैं बात कर रहा हूं और ये nep वाले बच्चों के लिए है। सर रेगुलर कॉलेज के तो एग्जाम खत्म हो गए हैं, सर एनसी वेब के भी लगभग एग्जाम खत्म हो गए हैं। अब एग्जाम sol वाले बच्चों का हुआ नहीं है तो उनके लिए भी यही syllabus रहने वाला है। nep की बात कर रहा हूं मैं, जो ओल्ड सीबीसीएस वाला था उस कोर्स की मैं इसमें बात नहीं करूंगा। तो आपके syllabus की बात करूं तो कुछ 7 सब्जेक्ट्स होते हैं, तो 7 सब्जेक्ट में से कुछ सब्जेक्ट्स आपके कोर सब्जेक्ट्स होते हैं और कोर सब्जेक्ट्स के बाद अगर देखा जाए 7 के साथ तो कोर सब्जेक्ट में तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता, लेकिन ऑप्शन वाले सब्जेक्ट में ज़्यादा बच्चों को दिक्कत आती है। तो मैं अभी उसी ऑप्शन वाले सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे डिस्कस करूंगा कि ये ऑप्शन वाले सब्जेक्ट्स में से कौन सा बेटर है और किसके लिए आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना पड़ेगा, चाहे आपका स्टडी मटेरियल हो, चाहे आपके कोचिंग क्लासेस हो, चाहे आपका इजी और टफ के वे में हो, तीनों चीज़ों को लेके चलेंगे। पहला सब्जेक्ट बहुत ही interesting subject, that is income tax. Income tax बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। अभी इनकम टैक्स का टेन ईयर देखो, मैं अभी इस पे काम चल रहा है, 8-10 दिन में टेन ईयर भी मार्केट में मेरी आ जाएगी इनकम टैक्स का। और एक तरीके से देखा जाए तो इनकम टैक्स एक बहुत ही इंटरेस्टिंग, अगर देखोगे तो आप एंजॉय करके पढ़ सकते हो, जिसमें मजा आने वाला है। इसके अंदर आपको 1 घंटे क्लास में नहीं पता लगेगा, 1.5 घंटे नहीं पता लगेगा कि भाई 1 घंटे हो गए, ऐसा सब्जेक्ट है ये। काफी सब्जेक्ट में होता है तो यार खत्म कब होगा, लेकिन ये लगेगा कि यार इसके आगे क्या टॉपिक्स होने वाले, एक तरीके से पिक्चर तरीके से चलता है हमारा इनकम टैक्स। न्यू सब्जेक्ट्स है बहुत, और ये आपके फ्यूचर आगे जैसे कि 5वें सेमेस्टर में देने का मतलब क्या है, जैसे DU के अंदर इनका प्रोस्पेक्टिव क्या मीटिंग था कि भैया semester 5 में पढ़ाएंगे बच्चा, 6 में बच्चा ग्रेजुएशन हो जाएगा, तो जब जॉब पे जाएगा, नौकरी पे जाएगा, तो उसे इनकम टैक्स के प्रोविजंस पता होंगे, क्योंकि इनकम टैक्स हर साल बदल जाता है। तो जब हम syllabus स्टार्ट करेंगे तो देखेंगे ही। अगला है आपका एक बिजनेस इकोनॉमिक्स, जो कि आपने पहले अगर नहीं पढ़ा हुआ है तो अब आपको इंडेक्स मिल जाएगा। एक है मैनेजमेंट अकाउंटिंग, जो कॉस्ट अकाउंट पढ़ा है ना उसका एडवांस वर्जन मान के चलो, ये क्या है हमारा मैनेजमेंट अकाउंटिंग। ये 3 सब्जेक्ट तो कोर है जिसके अंदर आपको कोई नहीं दिक्कत। semester 5 आपके लिए बहुत टफ होने वाला है, एक तरीके से, एक तरीके से एक बैरियर है आपके ग्रेजुएशन में ये, क्योंकि ये दो सब्जेक्ट आपके ऊपर बहुत भारी पड़ने वाला है। मैं अभी सब्जेक्ट के इंडेक्स भी दिखा दूंगा। इसमें से कोई एक चूज करना है तो मैं आप सभी को बोलूंगा कि इसमें सभी में से कौन सा चूज करें जो कि इजीली हो जाए। बहुत बच्चे अननेसेसरी चूज कर लेते हैं, तो एक आप बैंकिंग एंड इंश्योरेंस चूज कर सकते हो, पूरा थियोरिटिकल है, और पर्सनल सेलिंग आप भी यूज कर सकते हो, चूज कर सकते हो, जो कि थियोरिटिकल है। इन दोनों का स्टडी मटेरियल मार्केट में अवेलेबल है। बैंकिंग एंड इंश्योरेंस आपके रियल लाइफ से रिलेटेड है, ये भी आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। फिर से अगेन पूल इन सभी में से आपको एक चूज करना है। इसके अंदर मैं आपको चूज करने को, वैसे तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं आपके, जैसे बिजनेस आपका मैथमेटिक्स है, तो जिन बच्चों का मैथमेटिक्स का बैकग्राउंड है तो वो मैथमेटिक्स ले सकते हैं। अदरवाइज मैथमेटिक्स अगर वो नहीं लेते हैं, तो अगर मैथमेटिक्स बैकग्राउंड है तो उनको मैथमेटिक्स नहीं लेना चाहिए, इसकी कोचिंग लेनी जरूरी है, ठीक है। इसके बाद accounting, merger and acquisition subject बहुत अच्छा है लेकिन टफ काफी है, तो मैं आपको, क्योंकि पहले ही आपके पास ये सब्जेक्ट्स अवेलेबल है टफ वाले, तो मैं इसको डिनाई करूंगा, मना करूंगा। हाँ, ऑडिटिंग पढ़ सकते हो, ऑडिटिंग इजी है आपके लिए, और इसकी बुक्स, इसके टेन ईयर, इसके आपको वीडियोस, यूट्यूब पे वीडियोस मिल जाएंगी आपको, वैसे क्लासेस में मिल जाएंगी, हमारे पास भी क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं ऑडिटिंग की। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स दे रखे हैं, जैसे फाइनेंशियल, एनवायरमेंटल या फिर आपका भारत ज्ञान। तो अब डिपेंड्स करता है बहुत सारे कॉलेज में कि आपको दिया क्या जा रहा है, तो दिया जाए तो प्रायोरिटी बेसिस पे आप ये रखिए। आप बिजनेस मैथमेटिक्स अच्छा लगता है तो वो रखिए। Business tax and procedure management, क्योंकि इनकम टैक्स से रिलेटेड थोड़ा बहुत आपको हेल्प मिल जाएगा, ये चूज कर सकते हैं। बाकी जैसे जैसे फॉर्म आएंगे बच्चों के, तो आप जो बच्चे पहले से कनेक्टेड हैं वो जरूर पूछें कि सर इसमें क्या चूज करना चाहिए, मैं डेफिनेटली आपकी थोड़ी हेल्प कर पाऊंगा। तो देखिए तीन और एक चार और एक पांच सब्जेक्ट हो गए, छठे इन सभी में से एक चूज करना है। तो आप हो सकता है इसमें से फाइनेंस फॉर एवरीवन आपने पहले पढ़ लिया हो, बहुत सारी चीजें आपने पहले पढ़ लिया हो, तो वो तो नहीं मिलेगा, लेकिन उनमें से इनमें से भी आपको क्या मैं बताऊं चूज करने के लिए, आप अगर आपका अकाउंटिंग बैकग्राउंड अच्छा है तो आप अकाउंटिंग फॉर एवरीवन चूज कर सकते हो, जो कि आगे काम भी आएगा। अगर अकाउंटिंग बैकग्राउंड अच्छा नहीं है तो आप एथिक्स ये चूज कर लें, एथिक्स एंड गवर्नेंस, जो कि इजी रहने वाला है आपके लिए। तो ये सब्जेक्ट्स आपको चूज करना चाहिए। अभी मेरे हिसाब से आपके पास कोई इंफॉर्मेशन, कोई चीज़ नहीं आया होगा, मे बी आपको कॉलेज से गूगल फॉर्म या फिर फॉर्म आ जाए भर के देने के लिए तो दे देंगे। आपका कॉलेज हालांकि स्टार्ट जब भी हो जाए, लेकिन ये सारी की सारी चीज़ें आपके सब्जेक्ट्स यही रहने वाला है। बच्चा एनसी वेब का हो, बच्चा रेगुलर का हो, बच्चा एसओएल का हो, सब्जेक्ट syllabus यही मिलने वाला है। मैं तो कहूँगा तीन सब्जेक्ट तो मान के चलो हर बच्चों को मिल गया। सर इसके अंदर मैं अगर इस बार, क्योंकि पिछली बार काफ़ी सारे मिस्टेक्स थी हमारे डिलीवरी में, जैसे कि मिस्टेक्स के अंदर टॉपिक्स कब खत्म हो रहा है, नए बच्चे थोड़ा सा परेशान हो गए थे, एप्लीकेशन भी स्विचिंग वगैरह चला था, तो उन चीज़ों को ध्यान रखते हुए, उन लर्निंग को ध्यान रखते हुए इस बार हमने कुछ ईजीएस्ट किया है अपने कोर्स के अंदर। जैसे देखिए इनकम टैक्स है आपके सामने, तो सर क्या इजी किया है आपने? इनकम टैक्स का हमने पहले से ही डिसाइड कर लिया कि कौन से चैप्टर को किस दिन करवाएंगे। हालांकि आपको 14 चैप्टर यहाँ पे नंबर दिख रहे हैं, लेकिन इससे भी ज्यादा चैप्टर हैं। जैसे कि आप देखिए इंट्रोडक्शन 25 तारीख को स्टार्ट होगा, 25 तारीख को स्टार्ट है। कब है सर? टीटीएस में टाइमिंग 7:30 से 9, तो मिनिमम 1.5 घंटे की क्लास होगी और 2 घंटे का भी हो सकता है, डिपेंड ऑन टॉपिक्स क्या चल रहा है। तो आपका पहली क्लास रहेगी इंट्रोडक्शन का 25 तारीख को। कौन से 25 जून की बात कर रहा हूं जो अभी आने वाला है। टैक्स रेट फिर सीखेंगे, इसके अंदर 2 क्लासेस लग जाएंगे टैक्स रेट के अंदर। रेजिडेंशियल स्टेटस 6 जुलाई से स्टार्ट होगा और 5 दिन लग जाएगा आपको इसके अंदर। इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी 18 से स्टार्ट होगा, 6 दिन लग जाएंगे। डिडक्शन के अंदर आपके 4 दिन लग जाएंगे। लेकिन कुछ बच्चे कह सकते हैं सर 1 से तो 8, 8 दिन होते हैं, लेकिन यहाँ 4 क्यों लिखा? तो ये टीटीएस के अकॉर्डिंग टाइमिंग डिसाइडेड है। आपका बैच का है क्या टीटीएस, आपका पूरा का पूरा ये सारा का सारा बताया गया है। इसमें सैलरी कैसे निकलता है, कैपिटल गेन कैसे होता है, यानी बहुत सारी चीज। मैं अभी इस टाइम पे तो डिस्कस करके वीडियो लंबी भी हो जाएगी और समझ में भी नहीं आएगा, तो नहीं बता सकते हम। बहुत सारे टॉपिक्स बहुत इंटरेस्टिंग आने वाला है इसके अंदर, जो कि बहुत मजा आएगा। दूसरा सब्जेक्ट्स अगर मैं बात करूं तो एक मैनेजमेंट अकाउंट है, मैनेजमेंट अकाउंट जो कि सिंपल, इसको मैं सिंपल कहूंगा, सिंपल, लेकिन simple in the sense chapter 5 है इसमें। चैप्टर कितने हैं? 5, लेकिन सारे चैप्टर टिपिकल हैं और उसमें बहुत ज्यादा क्वेश्चंस होंगे और यहाँ पे भी हालांकि क्वेश्चन तो है। तो semester 5 आपके लिए टफ होने वाला है। तो जिन बच्चों को एनरोल करना है, कोर्सेज लॉन्च हो चुके हैं, वो एनरोल भी कर सकते हैं। जिन बच्चों को अगर यूट्यूब पे देखना है तो चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन दबा रखा है, तो आपको जरूर नोटिफिकेशन भी मिलेगा सारी चीजों का। तो यही मेरा बस इस वीडियो में बताने का पर्पस था। तो लास्ट में जाते जाते बोलूंगा, अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है तो कमेंट भी करिए कि हाँ सर ये चीज़ें बेनिफिशियल है, और लाइक शेयर और सब्सक्राइब, शेयर तो नहीं है खैर, सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं। तो मिलते हैं हम इसी से रिलेटेड अगली क्लास के अंदर सीधा, जो कि 25 तारीख को स्टार्ट होने वाला है। Thank you so much, मिलते हैं हम अगली क्लास के अंदर। जिसको भी कोर्स एनरोल करना है कर लीजिए, जिसको नहीं करना है वो यूट्यूब पे वीडियो देख लीजिए, लेकिन बस अच्छे से पढ़ना है। थोड़ा फिफ्थ सेमेस्टर हैवी होने वाला है। कॉर्पोरेट अकाउंट याद है तो इनकम टैक्स भी याद आ जाएगा आपको, क्योंकि ये भी थोड़ा सा टफ और बहुत लेंदी होने वाला है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।